ग्यारह बंगले और 36 करोड़ की नेटवर्थ, सरकार से हर महीने सैलरी भी मिलती है, फिर भी कर्ज में डूबा हुआ है ये एक्टर। हम जिस सुपरस्टार की बात कर रहे हैं वह कोई और नहीं बल्कि Ravi Kishan है। Ravi Kishan ने अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत बॉलीवुड फिल्म पीताम्बर से की थी। इसके बाद वे हेरा फेरी, कुदरत, आर्मी, तेरे नाम जैसी कई हिट फिल्मों का हिस्सा रहे। हालांकि Ravi Kishan को भोजपुरी सिनेमा में पॉपुलैरिटी मिली। उनकी कुछ फेमस भोजपुरी फिल्मों में सैया हमार, कब होई गवना हमार, दूल्हा मिलल दिलदार, गब्बर सिंह, गंगा और बांके बिहारी एमएलए शामिल हैं। इन फिल्मों ने Ravi Kishan को भोजपुरी सिनेमा का सुपरस्टार बना दिया। 2014 में Ravi Kishan ने राजनीति में एंट्री की और कांग्रेस का हाथ थामा। उन्होंने कांग्रेस के टिकट पर यूपी के जौनपुर निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ा था, लेकिन उन्हें हार का सामना करना पड़ा। बाद में Ravi Kishan ने 2017 में बीजेपी का दामन थाम लिया और 2019 में गोरखपुर से चुनाव लड़ा। इस बार उन्होंने तीन लाख से ज्यादा वोटों से जीत हासिल की। उन्होंने उसी निर्वाचन क्षेत्र से 2024 का चुनाव भी जीता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक एक्टर को बतौर सांसद एक लाख रुपये सैलरी मिलती है और वह अपनी हर फिल्म से 50 लाख रुपये फीस वसूलते हैं। इतना ही नहीं, एक्टर टर्न पॉलिटिशियन के पास 11 घर भी हैं, जिनमें अंधेरी वेस्ट मुंबई में एक फ्लैट, पुणे के स्काई विमान नगर में एक फ्लैट, जोगेश्वरी मुंबई में एक बंगला, ओशिवारा में एक फ्लैट, गोरेगांव वेस्ट मुंबई में एक फ्लैट और गोरखपुर, जौनपुर में अन्य बंगले शामिल हैं। पचपन साल के Ravi Kishan की कुल नेटवर्थ 36 करोड़ रुपए है, जिसमें चौदह दशमलव नौ छह करोड़ रुपए की चल संपत्ति और बीस दशमलव सात शून्य करोड़ रुपए की अचल संपत्ति है। उनके पास दो दशमलव पाँच पाँच करोड़ रुपए की पैतृक संपत्ति भी है। हालांकि करोड़ों की नेटवर्थ होने के बावजूद अभिनेता कथित तौर पर कर्ज में डूबे हुए हैं। नवभारत टाइम्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक Ravi Kishan पर एक दशमलव छह आठ करोड़ रुपए का कर्जा है। Ravi Kishan के वर्क फ्रंट की बात करें तो वे हाल ही में lapataladies में नजर आए थे। फिल्म में उन्होंने एक पुलिस अधिकारी की भूमिका निभाई थी और अपनी परफॉर्मेंस से दिल जीत लिया था। उन्होंने मामला लीगल है में भी अपने अभिनय से सभी को प्रभावित किया। Ravi Kishan अब जेएनयू जहांगीर नेशनल यूनिवर्सिटी में दिखाई देंगे, जिसमें उर्वशी रौतेला, रश्मिका मंदाना और अन्य भी प्रमुख भूमिकाओं में हैं।